आने जा रही हूँ। ये कहानी महाभारत के वन पर्व से ली गई है। इस कथा में एक माँ और उसके लाचार और कमजोर पुत्रों का वर्णन है। यह कथा न केवल मनुष्यों बल्कि सभी जीव जंतुओं के प्रति समदृष्टि पर बल देती है। समाज में कमजोर लोगों अथवा जीवों के प्रति भी माँ की ममता बनी होती है।
कोई किसान बैलों से खेत जोत रहा था। उन बैलों में एक बैल शरीर से कमजोर और तेजी से चलने में असमर्थ अशक्त था। अतः किसान उस दुबले बैल को कष्ट देते हुए जबरदस्ती हाँकने लगा। वह बैल हल को उठाकर चलने में असमर्थ होकर खेत में गिर पड़ा। क्रोधित किसान ने उसको उठाने के लिए बहुत बार प्रयास किए तो भी बैल नहीं उठा। भूमि पर गिरे हुए अपने पुत्र को देखकर सब गायों की माता सुरभि की आंखों से आंसू आने लगे। सुरभि की इस दशा को देखकर देवताओं के राजा इंद्र ने उससे पूछा।
अरे शुभ लक्षणों वाली सुरभि, क्यों इस तरह रो रही हो? बोलो।
ऐसा इंद्र के द्वारा पूछे जाने पर सुरभि बोली।
हे कौशिक, तीनों दशाओं के स्वामी इंद्र, कोई उसका सहायक नहीं दिखाई देता। मैं तो पुत्र की चिंता करती हूँ। हे इंद्र, पुत्र की दुख को देखकर मैं रो रही हूँ। वह लाचार है। ये जानते हुए भी किसान उसे अक्सर अनेक बार पीड़ा देता, पीटता है, कठिनाई से बोझ उठाता है। दूसरे की तरह हल को वह उठाने ढोने में समर्थ नहीं है। ये आप देख रहे हैं ना।
हे प्रिय, निश्चित ही तुम्हारे हजारों अधिक पुत्र है। तुम्हारे हजारों पुत्रों के रहने पर भी तुम्हारा ऐसा प्रेम इस पुत्र में क्यों है?
ऐसा इंद्र के द्वारा पूछे जाने पर सुरभि बोली।
हे इंद्रदेव, जबकि मेरे हजारों पुत्र मेरे लिए सब जगह समान ही हैं, तो भी कमजोर पुत्र के प्रति मेरी अधिक कृपा प्रेम है। मेरी बहुत संतानें हैं, यह सच है, तो भी मैं इस पुत्र में विशेष अपनापन का अनुभव करती हूँ, क्योंकि निश्चय से यह दूसरों से दुबला अर्थात निर्बल है। सभी संतानों में मां समान प्रेम वाली ही होती है, तो भी निर्बल पुत्र में मां की अधिक कृपा सामान्य ही है।
सुरभि के इस वचन को सुनकर देवराज इंद्र बहुत हैरान हो गए और देवराज इंद्र का भी हृदय पिघल गया और उन्होंने उसे इस तरह सुरभि को समझाया।
हे पुत्री, तुम चिंता मत करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
और भगवान इंद्र के इस वचन के बाद ही शीघ्र ही तेज हवाओं और बादलों की गर्जना के साथ वर्षा होने लगी। देखते ही सब जगह जल भराव हो गया। किसान अधिक प्रसन्नता से खेत जोतने से विमुख होकर बैलों को लेकर घर वापस आ गया।
तुम मुझे बहुत कहती रहती है ना कि मॉम आप मेरे से प्यार नहीं करती हो, तो बेटे ऐसा नहीं है। सभी बच्चों के लिए माता समान प्रेम भाव रखने वाली होती है, परंतु पुत्र के दुखी होने पर वही माता उस पुत्र के प्रति अधिक प्रेम और कृपा से उदार हृदय वाली हो जाती है।